जब टू के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखी जाती है तब वो टू प्रेपोजिशन नहीं होता, लेकिन हाँ, जब टू के साथ आईएनजी मार्क की जाती है तब वो टू प्रेपोजिशन ही होता है। जैसे आपने कहीं भी कैसे भी पढ़ा होगा कि सारे प्रेपोजिशंस के साथ हमेशा आईएनजी फॉर्म आती है। आई रिपीट, सारे प्रेपोजिशंस के साथ हमेशा आईएनजी फॉर्म लिखी जाती है कि I am interested in dance ना होकर dancing, she is fond of sing ना होकर singing, after complete my homework ना होकर after completing my homework, etc. नमस्कार, this is Kapil Dev Sharma and I once again welcome you to my YouTube channel English by Kapil Dev Sharma in another video of verbs in English. अगला वीडियो लेकर हाजिर हूं वर्ब्स का। आ, थोड़ा डिले के बाद, माफ कीजिएगा, ये कंप्लीट स्टूडियो सेटअप की वजह से थोड़ा डिले हुआ। 4K LED पैनल अब आपके सामने है, जिससे कि आपका लर्निंग एक्सपीरियंस अब बहुत अच्छा होगा, ऑफलाइन क्लासेस की तरह आप लोग फील कर सकते हैं। Special thanks to Unacademy for this complete studio setup. आशा करता हूं कि आने वाले वीडियोस आपके लिए और ज्यादा इंटरैक्टिव रहेंगे और ज्यादा स्मूथ रहेंगे इस 4K LED पैनल के साथ में। तो इसी वजह से थोड़ा सा डिले हुआ, लेकिन अब फ्रिक्वेंटली वीडियोस आते रहेंगे बिकॉज एक डेडिकेटेड रूम पूरा इसी रिकॉर्डिंग सिस्टम के लिए बना लिया है। ठीक है, वर्ब्स के वीडियो में आपके साथ आगे बढ़ना चाहूं उससे पहले मैं आपको कह दूं कि मेरे चैनल पर हर चीज की प्लेलिस्ट मौजूद है, जो कोई नया हो एक बार ओपन कर लीजिएगा। कई बार कमेंट्स में देखने को मिलता है कि मुझे सर इस बारे में जानकारी नहीं थी कि ये भी है, हमें पता नहीं था उस क्लास के बारे में। तो आपसे रिक्वेस्ट है एक बार प्लेलिस्ट सेक्शन ओपन करके देख लीजिएगा। कंप्लीट ग्रामर इंग्लिश की जितनी भी अभी तक अपलोड हो चुकी है उनकी अलग अलग प्लेलिस्ट है। इफ यू डोंट माइंड मैं आपको शो कर देता हूं वो प्लेलिस्ट सारी आपकी। आप जब मेरा चैनल ओपन करेंगे यूट्यूब पर विजिबल होगा english by kapil dev sharma। एक बार वीडियोस देखेंगे, अच्छी बात है। प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर चेक कर लीजिएगा, आपको प्लेलिस्ट मिल जाएंगी जो मेरे द्वारा बनाई गई है, चाहे वो स्पोकन इंग्लिश की हो, ग्रामेटिकल सेक्शंस की हो, हर एक की अलग-अलग प्लेलिस्ट। मैं अभी मार्क करना चाहूंगा, लेकिन उससे पहले Unacademy पर शाम 5 बजे एक स्पेशल क्लास रहती है फ्री। हाँ जी, Unacademy के यूट्यूब चैनल पर 5 बजे डेली मेरी क्लास रहती है, जिसको ना पता हो कल से आपको लाइव वहां मिलूंगा। आपके एग्जामिनेशंस को ध्यान में रखते हुए cloze test, parajumbles, RC, grammar, vocabulary, fillers, ये चीजें पूरे हफ्ते डिस्कस करता हूं। तो वो प्लेलिस्ट भी मेरे चैनल पर मौजूद है, आप यहां से क्लिक कर सकते हैं, एक बार चेक कर लीजिएगा। और जो कोई चैनल पर नया हो इन्हीं प्लेलिस्ट को ओपन कर लीजिए जो मैंने बनाई है। तो आपको स्पोकन इंग्लिश के लिए, प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के लिए, RC, parajumble, cloze test, noun की अलग प्लेलिस्ट है जहां पर कंप्लीट नाउन के वीडियोस आपको एक साथ मिल जाएंगे। प्रोनाउन की अलग प्लेलिस्ट है, एडजेक्टिव्स, एडवर्ब्स, प्रोनाउन की है, आर्टिकल्स की है, जो जो पार्ट ऑफ स्पीच अभी तक पढ़ा दिए हैं, वर्ब्स की, एडजेक्टिव्स की और हर चीज की Playlist मौजूद है। जितने क्लोज टेस्ट के वीडियोस हैं, कुछ वीडियो आपको समझाने के लिए आरसीज के वीडियोस हैं, वो सारी चीजें मौजूद हैं। और प्रीवियस ईयर पेपर में 75 से ज्यादा वीडियोस हैं। ssc cgl के पुराने पेपर 2020 के भी करा दिए, SSC CHSL, stenographer, UPSC CDS और अलग-अलग एग्जामिनेशंस के अवेलेबल हैं। तो एक बार रिक्वेस्ट है, Playlist सेक्शन ओपन करके चेक कर लीजिएगा। वापस आना चाहूंगा वहीं पर ही कि आप एक बार Playlist सेक्शन ओपन करें और चेक कर लीजिएगा। प्रीवियस ईयर पेपर मौजूद है, वोकैबुलरी की अलग Playlist है, ग्रामर की Playlist है और कुछ videos parajumbles, cloze test, RC के आपके एग्जामिनेशंस को ध्यान में रखते हुए भी मौजूद हैं। एक बार वहां से चेक कर लीजिएगा। अपार्ट फ्रॉम दैट मेरी डेली एक फ्री क्लास रहती है जो अभी आपसे मार्क किया 5 बजे Unacademy के यूट्यूब चैनल पर फ्री ऑफ कॉस्ट। जो बच्चे मेरे साथ जुड़े हैं, काफी कमेंट्स आते थे कि हमें इस एग्जाम की तैयारी करनी है, इसके लिए हम आपके साथ जुड़े हुए हैं। डेली शाम 5 बजे आपके साथ मिलना चाहूंगा Unacademy के यूट्यूब चैनल बैंक प्रो पर एक फ्री सेशन के साथ। कोई पेमेंट की आपसे बात नहीं हो रही। एक हफ्ते एक टॉपिक पढ़ाता हूं मैं डिटेल में, एक बार आप वहां देख लीजिएगा, Playlist भी है और कल से 5 बजे आपको वहां मिलते हैं। दो और क्लासेस होती हैं जो कोई Unacademy प्लस पर हो बैंकिंग सेक्शन में या आना चाहे तो मोस्ट वेलकम। शाम 7 बजे ग्रामर का बैच है जो पेड है और 8 बजे प्रैक्टिस का बैच रहता है ऑन अ डेली बेसिस जो पेड क्लास है। जो लोग प्लस पर हो आ सकते हैं और जो आना चाहे प्लस पर हार्टिली वेलकम। मेरी ऐप पर क्लास रहती है with the same name english by kapil dev sharma, जो अपने एग्जाम्स के लिए पढ़ना चाहे मेरे साथ आ सकते हैं। Telegram Channel पर आप जुड़ जाइएगा बिकॉज वहां पर आपको क्लासेस के नोटिफिकेशंस, पीडीएफ सारी चीजें मिलती रहेंगी with the same name english by kapil dev sharma। तो ये कुछ नोटिफिकेशंस आप ध्यान रखें। अपार्ट फ्रॉम दिस मेरी ऐप है english by kapil dev sharma Google Play Store पर। एसएससी के किसी भी एग्जामिनेशन के लिए आप मेरे साथ पढ़ सकते हैं फाउंडेशन कोर्सेज में, जो अभी भी रनिंग लाइव है, नेक्स्ट बैच भी स्टार्ट होगा। english by kapil dev sharma app download करके इंस्टॉल करके आप मेरे साथ पढ़ सकते हैं, जो स्टूडेंट्स मेरे साथ जुड़े होंगे तो। और हाँ जी, कुछ नोटिफिकेशंस और कि आप मेरा म्यूजिक चैनल देख सकते हैं, Kapil music boy, Instagram, Facebook, Twitter, अगर आप चाहें तो देख लीजिएगा। टेलीग्राम आपके लिए मस्ट है, जितने स्टूडेंट्स हैं you are requested to join the Telegram channel english by kapil dev sharma। Unacademy पर प्लस एजुकेटर हूं बैंकिंग स्ट्रीम में, तो अगर आप Unacademy पर आना चाहें मेरा कोड यूज करके फ्लैट 10% डिस्काउंट पा सकते हैं, that is Kapil sir, K A P I L S I R. Unacademy India's largest and cheapest online learning platform for bank, SSC, UPSC और अलग अलग स्ट्रीम्स के लिए भी। ठीक है, आइए जरा ये सेशन स्टार्ट करते हैं। वर्ब्स के बारे में इंट्रोडक्शन मैंने आपको शुरू में मार्क कर दिया था, फिर भी एक बार वापस कहना चाहूं कि मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में मार्क किया था वर्ब्स का इंट्रोडक्शन, किस तरह आप उसे ऑक्सिलरी वर्ब्स और मेन वर्ब्स में डिवाइड कर सकते हैं। Auxiliary, primary auxiliary, modal auxiliary, be, do, have, modal सारी आपकी, और ट्रांजिटिव, इंट्रांजिटिव मेन वर्ब्स के टाइप हो सकते हैं। इसके सहारे ये भी कहा कि ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव को रटिए मत कि ये वर्ब ट्रांजिटिव है कि इंट्रांजिटिव है। सेंटेंस देखकर आप बता सकते हैं कि उसको ट्रांजिटिवली या इंट्रांजिटिवली बिहेव कराया गया है। एक पूरे वीडियो में आपको ये चीज डेफिनेटली मार्क की, डिटेल में मार्क की। उसके बाद नेक्स्ट वीडियो तीन वीडियोस में मोस्ट कंफ्यूजिंग टर्म्स जिनको हम नैतिक बोलचाल की भाषा में भी रोजाना यूज करते हैं, एग्जाम में जो एरर डिटेक्शन की तरह आती है, स्पेलिंग सेम है, प्रोनाउंसिएशन सेम है, मीनिंग अलग अलग है, ऐसे सारे शब्दों को आपको वहां मार्क किया। उसके बाद तीन अलग अलग वीडियोस में primary auxiliary be, is am are, was were, do does did, have had has, इन सब के यूजेस इनकी प्रॉपर फॉर्म्स के साथ मार्क किए। और उसके बाद modal auxiliaries can, could, may, might, shall, should, ये सारे अलग अलग वीडियोस में आपको पढ़ा दिए थे। वर्ब्स का बेसिक पढ़ाने के बाद एडवांस पर पहुंचा, नॉन फाइनाइट्स जिसमें कि इन्फिनेटिव्स, पार्टिसिपल्स और जेरंड्स को पिक किया। सबसे पहले इन्फिनेटिव, टू के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म किन किन के साथ आती है एक सेपरेट वीडियो में, बिना टू के वर्ब की फर्स्ट फॉर्म बेयर इन्फिनेटिव कहां कहां आती है वो आपको एक सेपरेट वीडियो में मार्क कर दिया था। उसके बाद पहुंचे जेरंड्स और पार्टिसिपल्स पर, उनकी थीम रखी कि कैसे वर्ब की आईएनजी फॉर्म एक्शन दिखा सकती है, परंतु वही वर्ब की आईएनजी फॉर्म किसी के लिए एडजेक्टिव भी हो सकती है और वो वर्ब की आईएनजी फॉर्म खुद सब्जेक्ट का काम कर सकती है सेंटेंस में नाउन बिहेव कर कर, जेरंड कह दीजिएगा, पार्टिसिपल कह दीजिएगा। और उसके बाद लास्ट वीडियो में आपको मार्क किया था कि इन इन वर्ब्स के साथ हमेशा आईएनजी फॉर्म मार्क की जाती है। इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, यहां से कि रट लेते हैं बच्चे भी, टीचर्स भी रटा देते हैं कि देखो ये शब्द लिख लो सारे, इनके साथ में टू प्लस I N G आती है। बच्चे ने रट भी लिया कि भाई looking forward to, accustomed to, addicted to, इनके साथ आईएनजी आती है। सर क्यों अपवाद है, टू के साथ आईएनजी लिखी जाती है। जो लोग मुझसे कनेक्टेड हैं बाखूबी जानते हैं कि वो रीजन मार्क करने के लिए आप मुझसे कनेक्टेड हैं। डायरेक्टली रूल रटाकर तो मैं भाषा मुझे नहीं आती, मैं आपको क्या पढ़ाऊंगा, परंतु रीजंस के साथ मार्क कर सकता हूं कि क्यों टू के साथ आईएनजी मार्क की जाती है, जबकि ज्यादातर तो टू के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखी जाती है। तो ये टू के साथ आईएनजी आती है सो तो ठीक है, वो हम भी देख लेंगे किन किन शब्दों के साथ आती है, पर क्यों आती है उसका रीजन भी मैं इसी वीडियो में आपको मार्क करना चाहूंगा। उसके अलावा ये चीज ध्यान रखना, रटना मत, शुरुआत के कुछ शब्द मैं भी दे दूंगा, भाई अक्सर इनके साथ आती है, लेकिन पहले डिराइव करके रीजन दिखा करके यूं आईएनजी आती है, क्योंकि आप लिस्ट रटोगे, द हिंदू कभी भी एक नया शब्द दे देगा, फाइनेंशियल एक्सप्रेस में फिर से कुछ नया मिल जाएगा, कहां तक आप रटेंगे, बहुत बड़ी लिस्ट हो सकती है। तो इस वीडियो में मार्क करता हूं आपको कहां कहां पर टू के साथ आईएनजी क्यों मार्क की जा सकती है। उससे पहले दो लाइन बस बोल दूं, Examples लिखे हुए आगे। साधारण तौर पर टू के साथ जब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म मार्क की जाती है तब वो टू प्रेपोजिशन नहीं होता। अगर आपको लगता है कि हाँ तो किसी अच्छी किताब से पढ़िएगा, आपको मार्क करेगी। जब टू के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखी जाती है तब वो टू प्रेपोजिशन नहीं होता, लेकिन हाँ जब टू के साथ आईएनजी मार्क की जाती है तब वो टू प्रेपोजिशन ही होता है। जैसे आपने कहीं भी कैसे भी पढ़ा होगा कि सारे प्रेपोजिशंस के साथ हमेशा आईएनजी फॉर्म आती है। I repeat, सारे प्रेपोजिशंस के साथ हमेशा आईएनजी फॉर्म लिखी जाती है कि I am interested in dance ना होकर डांसिंग, She is fond of sing ना होकर singing, after complete my homework ना होकर after completing my homework ETC. सारे प्रेपोजिशंस के साथ ing form आती है, उसका भी Reason मैं रामबाण से देता रहता हूं कि प्रेपोजिशंस के साथ ऑब्जेक्ट आते हैं, ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट नाउन प्रोनाउन हो सकते हैं, तो प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट वर्ब नहीं हो सकती, पर उसको नाउन बनाया जा सकता है ing form लगाकर। इसीलिए gerunds particip-, I'm sorry, gerunds prepositions की ऑब्जेक्ट होती है। ठीक वैसे ही जब सारे प्रीपोजिशन ing फॉलो करते हैं, चाहे वो इन हो, एट हो, आफ्टर हो, बिफोर हो, ईटीसी, तो वैसे ही जब टू प्रीपोजिशन है तो उसके साथ भी ing ही फॉलो की जाती है। अब बात आ जाती है कि पता कैसे चलेगा कि टू कहां पर प्रीपोजिशन है और कहां पर वो इन्फिनेटिव बनाने के लिए v1 साथ में लेकर आता है। तो मैंने कई बार मार्क किया है कि English में सेम पार्ट्स ऑफ स्पीच को अक्सर रिप्लेस किया जा सकता है। अगर सब्जेक्ट मिसिंग है तो दूसरा सब्जेक्ट लगा दो, वर्ब मिसिंग है तो उस तरह की दूसरी वर्ब मार्क की जा सकती है, because verb के वेरिएशन बहुत सारे होते हैं। अगर कहीं पर प्रीपोजिशन नहीं है तो उस प्रीपोजिशन की जगह दूसरे प्रीपोजिशन से काम चला सकते हैं, ईटीसी। चंद एग्जाम्पल मैंने लिखे हैं, आइए जरा उनके सहारे आपको मार्क करना चाहूं कि कैसे टू के साथ v1 और टू के साथ ing को डिफरेंशिएट किया जा सकता है, खुद से समझा जा सकता है, ना कि किसी लिस्ट को रटने की आवश्यकता हमें होगी। एक जनरल सा एग्जाम्पल मैं पहले बोल लूं, लिखे तो बहुत सारे हैं। I have to go, सब यूज करते हैं, मुझे जाना है, I have to go. ये टू यहां पर प्रीपोजिशन है कि नहीं है तो इसको जज करके देख लेते हैं कि I have to go preposition है या फिर नहीं है। अगर होगा तो ठीक है, अभी इसके साथ भी ing आएगी, नहीं होगा तो कोई बात नहीं। तो मैंने फर्स्ट एग्जांपल वही लिखना चाहा कि I have to go, और I have to go मैं आशा करता हूं कि वैसे भी हमें पता है ing form नहीं इस्तेमाल की जाती। अगर ये प्रीपोजिशन है, क्या आपके साथ, क्या आप इसके साथ में कोई ऑब्जेक्ट लगा सकते हैं? अगर गलती से भी लगे कि नहीं ये प्रीपोजिशन है तो लगाइए object. I have to me, I have to you, I have to Ravi, I have to Mohan. शायद मैं इस टू के साथ कोई भी ऑब्जेक्ट मार्क नहीं कर सकता, लेकिन हाँ इसकी जगह पर कोई भी वर्ब की फॉर्म मार्क की जा सकती है। I have to say something, I have to go there, I have to pay the bill, I have to invite him. तो इसी लाइन के सहारे याद रखिएगा, मैं बहुत सारे एग्जाम्पल आपको दूंगा कि चूंकि इस टू के साथ सिर्फ और सिर्फ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आने वाला पॉसिबल है, इस टू के साथ में कोई भी ऑब्जेक्ट आगे नहीं आ सकता, तो इसके साथ में जब वर्ब आएगी तो ing form में नहीं आएगी, because ये इन्फिनेटिव बनाने का काम कर रहा है, ये प्रीपोजिशन नहीं है।
लेकिन हाँ, आने वाले Examples देखिए जो लिख रखे हैं, एक बार चेक कीजिएगा। पहला लिखा है she is close to me, वो मेरे बहुत करीब है। She is close to her parents, वो अपने माँ बाप के बहुत करीब है। She is close to her family, वो अपने परिवार के बहुत करीब है। अब आपने बार बार जो टू का इस्तेमाल देखा हर सेंटेंस में, इनको टच मत कीजिए अभी। लॉजिकली डिराइव करना आशा करता हूं बहुत अच्छे से समझा रहा हूं। मैंने भी हमेशा रटे थे कि बस ये चार शब्द रट लो, इनके साथ टू प्लस I N G आती है, नया मिल जाता था फिर लिख लेते थे, फिर नया मिल गया फिर लिख लिए। इनको बनाने में और समझने में बहुत वक्त लगता है। आशा करता हूं एक वीडियो के सहारे आपके सामने रख पाऊंगा, आप भी वो लॉजिक डेवलप कर पाओगे कि क्यों और कब टू प्लस I N G लिखी जाती है, ना कि शब्दों को रटने की जरूरत पड़ेगी। First statement, she is close to me, बाकी पार्सिंग आप कर सकते हैं, प्रोनाउन हो गया, वर्ब हो गई, ऑक्सिलरी, एडजेक्टिव हो गया। ये क्या है मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे इसके आगे एक ऑब्जेक्ट लिखा जरूर दिख रहा है। She is close to me, मेरे बहुत करीब है वो। आगरा दिल्ली के करीब है, तो Agra is close to Delhi, नजदीकी पड़ता है, बड़ी स्केल पे देखोगे तो नजदीकी पड़ेगा। उस केस में मी ऑब्जेक्ट है, तब मैं इस टू को प्रीपोजिशन कह सकता हूं। मैंने दोबारा सेंटेंस लिखा कि she is close to her parents, वो अपने माँ बाप के बहुत करीब है। वापस पेरेंट्स नाउन में ही आते हैं, ऑब्जेक्ट है, प्रीपोजिशन कहा जा सकता है जिसके साथ ऑब्जेक्ट है। ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट नाउन या प्रोनाउन होते हैं, तो ये प्रोनाउन मौजूद है, यहां पर आपकी नाउन मौजूद है, एक ही बात है। एक और example, she is close to her family, वो अपने परिवार के बहुत करीब है, तो ये बात भी ठीक है, वो मुझसे करीब है, अपने घर वालों के करीब बहुत है, अपने माँ बाप के करीब है, अपने रिश्तेदारों के बहुत करीब है, जो भी आप कहिएगा। वापस एक प्रपोजिशन जिसके पास फिर से एक ऑब्जेक्ट मौजूद है जो नाउन या प्रोनाउन होना पॉसिबल है। अब जज कीजिए, अगर इस ऑब्जेक्ट को हटाकर मैं यहां पर कोई वर्ब लिखूंगा तो कैसे मैं उसको v1 form में दे सकता हूं। I repeat, अगर इन ऑब्जेक्ट्स को हटाकर she is close to me, she is close to her family, she is close to her parents या ऐसा कुछ भी, ये डायरेक्ट जो नाउन है इनको हटाऊंगा तो इनके बदले भी कोई नाउन रखनी पड़ेगी, और वर्ब की आईएनजी फॉर्म नाउन की तरह फंक्शन कर लेती है, तब उसे जेरंड कहा जाता है। अगर कोई नया इस वीडियो को देख रहा है या फर्स्ट टाइम देख रहा है, भाई इससे पहले मैं 22 वीडियो पढ़ा चुका हूं, अभी शुरुआत में भी कहा था, एक बार पिछले 2-3 वीडियो चेक कर लीजिएगा कि वर्ब की आईएनजी फॉर्म नाउन कैसे बिहेव करती है, जेरंड क्या, दो वीडियो पहले मार्क किया था डिटेल एक्सप्लेनेशन के लिए। लेकिन हाँ, अब अगर मैं लिखना चाहूंगा कि she is close to get selected, भाई उसका तो सिलेक्शन होने वाला है, वो तो सफलता पाने के बहुत नजदीक पहुंच चुकी है। होता है, हम लोग भी शुरू करते हैं तैयारी करना, शुरुआत में मार्क्स नहीं आते, धीमे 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 बढ़ने होते हैं और एक आता है कि बस अब तो सिलेक्शन हो जाएगा। पिछली बार 2 नंबर से रह गया था, एक्स्ट्रा मेहनत करेंगे इस बार तो सिलेक्शन हो ही जाएगा। उस केस में she is close to getting selected.
कम सुना होगा से ज्यादा सुना होगा। भारत इस मैच को जीतने की कगार पर पहुंच चुका है। भारत इस मैच को जीतने के बहुत करीब है। अब भारत पाकिस्तान के बहुत करीब है, भारत चाइना के बहुत करीब है, चाइना पाकिस्तान नाउन है। भारत फॉर एग्जाम्पल तिब्बत के बहुत करीब है, मेरी जीएस वीक है मुझे नहीं पता, माफ कीजिएगा। इस केस में तिब्बत भी तो नाउन है, चाइना पाकिस्तान भी तो नाउन है, और भारत इस मैच को जीतने के करीब है। अब इस केस में जीतना डायरेक्ट नाउन तो नहीं है, पर किसी वर्ब का एक्शन है जो बिहेविंग एज अ नाउन किया जा सकता है। बहुत कॉमन लाइन है, कमेंट्री में कई बार सुनेंगे, अखबारों में कई बार देखेंगे, हेडलाइंस में कई बार आप पाएंगे, नीचे जो बार चलते हैं टीवी पर वहां कई बार देखेंगे, India is close to winning this game. तो रटिए मत कि क्लोज टू के साथ आईएनजी आती है। जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं आज 15 अगस्त है, सुबह के सवा चार बज रहे हैं। 15 अगस्त भारत के लिए एक अलग ही चीज है, 15 अगस्त 1947 याद होगा। हाँ जी, आज 15 अगस्त है और सुबह सवा चार बजे वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं। आजादी की शुभकामनाएं। आप एक तो आपसे ये कह सकता हूं, लाइव हो चाहे बाद में देख रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है। 4 दिन पहले ओलंपिक्स खत्म हुए हैं, चाहे ये वीडियो आज से 5 साल बाद भी देखा जाएगा तब भी। आज से 4 या 5 दिन पहले ओलंपिक्स खत्म हुए हैं और ओलंपिक्स में 2021 नीरज चोपड़ा ने नाम करके दिया था। आगे हिस्ट्री में आप लोग पढ़ेंगे, जो लोग लाइव या लाइव के बाद देख रहे हैं, लाइव वालों को तो पता ही है रिसेंट करंट अफेयर्स का पार्ट है। नीरज चोपड़ा फर्स्ट एथलीट इंडिया से जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता था ओलंपिक्स में टोक्यो। उनको कभी नोटिस करना, यूट्यूब पर जब ओलंपिक्स ने उनका वीडियो डाला था तो नीचे एक लाइन लिखी थी, Neeraj was close to getting his best throw. 100% मुझे याद नहीं, लेकिन यही लाइन थी। आप ओलंपिक्स का वीडियो चेक कर सकते हैं यूट्यूब का। Neeraj was close to getting his best throw. वहां से देख लो, यहां से देख लो, क्रिकेट में देखिएगा, कहीं भी देखिएगा, क्लोज टू के साथ हमेशा आईएनजी आती है। रीजन आपके पास है, क्लोज टू के साथ ऑब्जेक्ट आएंगे, टू यहां प्रपोजिशन है, मेरे करीब है, मैं पहले से ही नाउन या प्रोनाउन हूं। अपने माँ बाप के करीब है, माँ बाप नाउन ही होते हैं। अपने परिवार के बहुत करीब है, परिवार पहले से नाउन है। पर अगर मैंने कोई वर्ब यहां पर लिखी तो मुझे उसको नाउन फॉर्म में ट्रांसफॉर्म करना पड़ेगा और वर्ब की आईएनजी फॉर्म नाउन की तरह काम कर लेती है। तो जैसे बाकी सारे प्रीपोजिशंस के साथ हमेशा आईएनजी आती है, वैसे ही क्लोज टू के साथ भी हमेशा आईएनजी लिखी जाती है। याद रखना, India is close to winning this game. Bharat ये मैच जीतने की कगार पर पहुंच चुका है। इस केस में बहुत नजदीक है, जीत के बहुत करीब है। Close to winning this game, verb की आईएनजी फॉर्म, क्योंकि टू यहां पर प्रीपोजिशन है।
थोड़ा बहुत समझ में आया, ज्यादा समझ में नहीं आया, सर दोबारा बताना जरा, कुछ और Examples के साथ देख लेते हैं। नंबर वन शब्द इस कैटेगरी का, एग्जाम्स में भी एरर आती हैं। कई लोग प्रोफेशनल होंगे, मेरे साथ काफी लोग जुड़े हैं जो किसी एग्जाम की तैयारी नहीं कर रहे, सिर्फ English पढ़नी है। आपने नोटिस किया जब आपको ईमेल मिलता है, चाहे वो सरकारी दफ्तर हो या प्राइवेट दफ्तर हो, हर ईमेल के लास्ट में अक्सर ये लाइन लिखी आती है, I am looking forward to meeting you, I am looking forward to hearing from you, या ऐसा कोई और description आपने सुना होगा। नोटिस किया लुकिंग फॉरवर्ड टू के साथ ing आती है। हो सकता है आपकी आदत हो मेल लिखने में, कभी नोटिस ना किया हो, because बहुत कॉमन लाइन है, लेकिन लुकिंग फॉरवर्ड टू के साथ भी हमेशा ing आती है। क्यों? Reason वही है जो आपको मार्क किया, एक बार वापस देखिएगा। तो मुझे आपके जवाब का इंतजार रहेगा, I will be looking forward to your reply. To यहां पर प्रीपोजिशन है जिसके साथ आपका जवाब, हालांकि जो लोग मुझसे जुड़े हैं पता हो गया, कहीं से भी पढ़े होंगे, your English में पॉजेसिव एडजेक्टिव है और एडजेक्टिव्स के साथ हमेशा नाउन ही लिखी जाती है। तो I shall be looking forward to your reply, मुझे आपके जवाब का इंतजार रहेगा। ठीक है, जवाब तो पहले से ही नाउन है तो उस केस में कोई शिकायत नहीं है। प्रीपोजिशंस के साथ नाउन आते हैं, ऑब्जेक्ट आते हैं। I am looking forward to your cooperation, मुझे आपके साथ का इंतजार रहेगा, आपकी मदद का इंतजार रहेगा, या ऐसा कोई भी वेरिएशन कह दीजिएगा। इस नजरिए से मैं आपसे मिलना चाहूंगा, ईटीसी। इस केस में वापस प्रीपोजिशन के पास कोऑपरेशन फिर से एक नाउन है, ऑब्जेक्ट मौजूद है। आपके फीडबैक का हमें इंतजार रहेगा, I will be looking forward to your feedback. Feedback वापस नाउन है, इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। ऑब्वियसली प्रीपोजिशंस के साथ ऑब्जेक्ट नाउन या प्रोनाउन ही होते हैं। एक और लाइन बहुत कॉमन है, मेल के ही वर्ड्स लिख रखे हैं मैंने, I am looking forward to your positive feedback. हमेशा लिखते हैं, कई लोगों को पता होगा, मैक्सिमम लोगों को पता होगा। फिर से प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, नाउन है, को मॉडिफाई करने के लिए एडजेक्टिव्स भी आ सकते हैं, परंतु ओवरऑल पूरे सेंटेंस का, I am sorry, preposition का ऑब्जेक्ट ही बिहेव करेगा। अब अगर इन सारी नाउन्स के बदले मैं वहां पर एक वर्ब यूज कर लूं तो आशा करता हूं कि वर्ब मुझे ing form में यूज करनी पड़ेगी, because noun चाहिए और वर्ब नाउन का काम कर लेती है ing form के सहारे। Swimming is a good exercise, I love dancing, singing, gerunds कही जाती हैं। इसी केस में I am looking forward to working यूं लिखना पड़ेगा, यहां मैं टू प्लस वी वन नहीं लिख सकता because ये प्रीपोजिशन है जिसके साथ ऑब्जेक्ट चाहिए। शुरुआत में कहा था I have to go, preposition नहीं है। I want to say something, preposition नहीं है, क्योंकि वांट टू से की जगह से की जगह I want to you, I want you हो सकता है, I want to you I want to him ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो वो इन्फिनेटिव बनाने का काम था, ये प्रीपोजिशन है, ऑब्जेक्ट लेकर आएगा। I am looking forward to working with you, इस प्रीपोजिशन के साथ ऑब्जेक्ट है, नाउन है, जेरंड कह दीजिएगा, वर्ब की ING form behaving as a noun कही जा सकती है। I am looking forward to meeting you, ये सेम लाइन मैं खूब लिखाता लिखाता हूं, एग्जाम्स में काफी बार पूछी जाती है। फिर वापस कहूंगा, जो लोग जॉब करते हैं, आपके ईमेल की लाइन है, आपको दिख रहा होगा, हाँ यार यूज तो डेली करते थे, शायद आज Reason पता चला कि टू के साथ में ING क्यों यूज करते हैं, और जो कोई ना लिखता हो तो ING यूज करना मेल राइटिंग पर आपके इंपैक्ट पड़ेगा। I am looking forward to meeting you, आपसे मिलना चाहूंगा। मीटिंग वापस नाउन है, मीटिंग तो वैसे भी नाउन होती है। आज की मीटिंग कितने बजे है? चार बजे, चलिए मिलते हैं वहां पर। ING form नाउन की तरह बिहेव कर लेती है। प्रीपोजिशन है के साथ नाउन है जिसका ऑब्जेक्ट मौजूद है। थोड़ा थोड़ा समझ आया वो क्लोज टू वाले एग्जाम्पल से, ये लुकिंग फॉरवर्ड टू वाले एग्जाम्पल से, कोई बात नहीं, थोड़ा और देख लेते हैं। रटने के लिए आजकल लाइब्रेरीज नहीं जाना पड़ता कि 40 50 किताबें खोल कर ढूंढना पड़े, गूगल पर डाल देते हैं list of words taking ING, अलग अलग वेबसाइट से खूब मिल जाते हैं। कब तक याद करोगे? लॉजिक डेवलप कर लो, खुद बना लोगे, बहुत लॉजिकल चीज है। दोबारा देखते हैं चंद और Examples के साथ। देखा होगा हमेशा the key to success, the key to happiness, हाँ ये तो बहुत कॉमन लाइन है, सबने सुन रखी है। The key to success, the key to happiness. पहले नोटिस करो ये की एब्स्ट्रैक्ट टर्म है। एब्स्ट्रैक्ट क्या होता है? नाउन में पढ़ाया था, concrete noun, abstract noun. Concrete वो होते हैं जिनको देख छू सकते हैं, टच कर सकते हैं, स्मेल कर सकते हैं। एब्स्ट्रैक्ट नाउन जिनको हम देख छू नहीं सकते, टच और स्मेल नहीं कर सकते हैं। ये गेट, टीवी, कैमरा, पैनल देखा जा सकता है, कॉन्क्रीट नाउन है। किसी का भाग्य, भविष्य, नॉलेज, लव, हेट, एंग्रीनेस नहीं देखी जा सकती, तो उनको हमेशा एब्स्ट्रैक्ट टर्म्स में मार्क करते हैं। एक की चाबी होती है, भैया वो गेट की चाबी कहां पर है? अच्छा वो टंगी है, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। गेट की चाबी देखी जा सकती है। तो पापा गाड़ी की चाबी देना प्लीज, देखी जा सकती है, छू सकता हूं, मान लीजिए चाबी होगी तो। वो दरवाजे की चाबी देखी जा सकती है, कॉन्क्रीट नाउन है। मेहनत ही सफलता की कुंजी है या मेहनत ही सफलता की चाबी है। वो चाबी नजर आती है क्या कि वो मेहनत की चाबी उधर रखी बेटा ले जाना, आज तुम्हारा एग्जाम है, मेरी वाली चाबी ले जाना, ऐसा नहीं हो पाता। ये की एब्स्ट्रैक्ट टर्म है। The key to door हो सकता है, कॉन्क्रीट वाले बहुत सारे, एब्स्ट्रैक्ट वाले भी हमने सुन तो रखे हैं। The key to success, सफलता की चाबी, सफलता की कुंजी, खुशियों की चाबी, the key to happiness, खुशियों की चाबी। ठीक है, मीनिंग समझ में आ गया, ग्रामर समझ लो। वापस टू प्रीपोजिशन है because आप जानते होंगे सक्सेस English में नाउन है, इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बिहेव करेगा। The key to happiness में की टू के साथ फिर से एक नाउन है क्योंकि ये प्रीपोजिशन है, हैप्पीनेस नाउन है, ऑब्वियसली इसका ऑब्जेक्ट है। ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट नाउन प्रोनाउन ही होते हैं।
अब अगर किसी सेंटेंस में मुझे टू के साथ, की टू के साथ प्रेफरेबली कुछ लिखना पड़े तो क्या लगता है मैं वर्ब की फर्स्ट फॉर्म दूंगा? The key to go there, मुझे ing देनी पड़ेगी बिकॉज नाउन का रिप्लेसमेंट नाउन या प्रोनाउन ही हो सकते हैं। इसीलिए the key to improve your English बिल्कुल नहीं, the key to improving your English. Sir थोड़ा बुरा सा लग रहा है, मतलब we one नहीं आएगा, वही तो इतनी देर से समझा रहा हूं कि ये टू प्रेपोजिशन है, इन्फिनेटिव बनाने वाला टू नहीं है। और इस केस में इस प्रेपोजिशन के साथ ऑब्जेक्ट आना जरूरी है। ऑब्जेक्ट, सब्जेक्ट, नाउन या प्रोनाउन होते हैं। अपन ने नाउन बना लिया। The key to improving your English is practice. अपनी इंग्लिश सुधारने की चाबी की कुंजी का जरिया प्रैक्टिस ही है, जहां पर टू प्रेपोजिशन ऑब्जेक्ट लेकर आएगा। Similarly the key to becoming a good human being is this this, जो भी आगे सेंटेंस बन जाए। फिर वही कहूंगा, टू यहां प्रेपोजिशन है, वो आपके प्यारे प्यारे एग्जाम्पल आपको पता है बेसिक्स वाले, उन्हीं से डिराइव कर लो। के साथ अगर मैं कुछ लिखूंगा तो मुझे प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट देना पड़ेगा जो सिर्फ नाउन या प्रोनाउन ही हो सकता है। आशा करता हूं काफी मार्क कर दिया। एक और एग्जाम्पल दिखा देता हूं जिससे आपको हाँ बस जाए कि हाँ यार सही तो है, वैसे रटने की जरूरत थी नहीं, इतना लॉजिकली कभी सोचा नहीं था, अदरवाइज हम भी पहले ही बना लेते इस चीज को। कुछ एग्जाम्पल और देखते हैं। सॉन्ग्स में सुना होगा, एनरिके इग्लेसियास अगर पसंद करते हो सुना होगा, एडिक्टेड बहुत अच्छे हिट सॉन्ग्स में से एक रहा है। I am addicted to you baby, I am addicted to you. तो I am addicted to you, मुझे तो आपकी आदत है, हिंदी में भी गाना है, अब तो आदत सी है मुझे ऐसे जीने की, ईटीसी। वो आईएनजी लगी है जीने में, <laughs> हिंदी में नोटिस नहीं हो रहा वो। I am addicted to you, addicted adjective है, किसी चीज की लत लग जाना, आदत हो जाने के तौर पर प्रीपोजिशन है, के साथ यू क्या होगा, ऑब्जेक्ट, चाहे नाउन कह दो प्रोनाउन कह दीजिएगा, प्रोनाउन एक ही बात है। यार मुझे इस गाने की लत क्यों लग गई है, पूरे दिन मैं यही गाना सुनता रहता हूं। होता है जब कोई नया गाना सुनता है अपनी प्लेलिस्ट में वही रिप्ले होता रहता है, वही रिप्ले होता है, बेचारे बाकी सारे गाने बैठे रहते हैं, कभी हमें भी प्ले कर लो। Why am I addicted to this song, मुझे इस गाने की लत क्यों है, आदत क्यों है। टू वापस प्रीपोजिशन है, इस गाने की आदत क्यों है, तुम्हारी आदत क्यों है। प्रीपोजिशन के साथ ऑब्जेक्ट आते हैं, ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट नाउन या प्रोनाउन होते हैं, सही है, ऑब्जेक्ट है उसके पास, अच्छी बात है। She is addicted to drugs सुना होगा, she is addicted to drugs. अब ड्रग्स क्या है, पहले से ही नाउन है, प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट नाउन प्रोनाउन होते हैं, बहुत अच्छी बात है। अब अगर मुझे एडिक्टेड टू के साथ कोई वर्ब देनी पड़ जाए तो एडिक्टेड टू में टू प्लस वी वन नहीं आता, नाउन आती है, और फिर मुझे वर्ब की नाउन फॉर्म ट्रांसफॉर्म करनी पड़ेगी, जिनको आप भी जानते हैं। सुनने में अजीब नहीं लगता होगा बिकॉज बोलचाल की भाषा में खूब यूज करते हैं। उसको तो भैया सिगरेट पीने की लत लग गई है, उसको तो शराब पीने की लत लग गई है, she is addicted to drinking, smoking. पर नोटिस किया कभी, ये स्मोकिंग भी तो वही आईएनजी फॉर्म है, प्रीपोजिशन का object behaving as a noun. ये ड्रिंकिंग भी तो वही आईएनजी फॉर्म है, preposition का object behaving as a noun. हाँ जी, तो एडिक्टेड टू स्मोकिंग प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट नाउन या pronoun, addicted to drinking preposition का ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट नाउन या प्रोनाउन बिहेव कर सकते हैं। कहानी वही है, जहां जहां टू के साथ ऑब्जेक्ट देने पड़ते हैं, टू प्रीपोजिशन है तो बाकी सारे प्रीपोजिशंस की तरह टू के साथ भी आईएनजी फॉर्म ही लिखी जाती है। एक स्लाइड के सहारे मैंने लिख दिया है, इन इन शब्दों के साथ अक्सर आईएनजी यूज करते हैं। एडिक्टेड टू आदत, लत के तौर पर, अकस्टम टू आदत होने तो के तौर पर, आदि होने के तौर पर, गिवन टू ये कॉन्क्रीट वाला गिव नहीं है, ये डेडिकेटेड टू के सेंस में है कि अब तो उसने खुद को समर्पित कर दिया है, खुद को दे दिया है बस कि अब ये सिलेक्शन हो जाएगा उसके बाद ही सब कुछ करना है। ही इज डेडिकेटेड टू के सेंस में, गिवन टू का सेंस है। प्रोन का मतलब होता है ग्रसित होना किसी चीज से, एक्सीडेंट प्रोन एरियाज आपने देखे होंगे, प्रोन टू डिसीजेस कई बार लिखा देखा होगा, मेरे भी एग्जाम्पल में लिखा है शायद। प्रोन मतलब ग्रसित होना, वल्नरेबल, कि कोई चीज जब आपको घात पहुंचा सकती है उसको प्रोन कहा जाता है, एडजेक्टिव है। कम टू, ये कॉन्क्रीट वाला कम नहीं है कि वो आ रहा है देख सकते हैं, वो जा रहा है देख सकते हैं, ये वो वाला है। अगर इंग्लिश की बात आ जाए तो सर भी ठीक ठाक पढ़ाई लेते हैं, अगर मैथ्स की बात आ जाए तो वो सर बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, अगर जीएस की बात आ जाए तो सर तो बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। इंडिया से ही आप हैं, मैं हूं, और जो बाहर वाले होंगे हिंदी समझ रहे हैं तो इंडिया को तो जानते ही होंगे फॉर श्योर। होता होगा आपके शहर में भी, आपकी स्टेट में, आपके डिस्ट्रिक्ट में, जहां से भी आप लोग हैं, उड़ीसा, हैदराबाद, बेंगलोर, ईटीसी। नागिन डांस बहुत फेमस है। जरा सा मजाक कर रहा हूं पांच सेकंड के लिए, इसी बात को समझाने के लिए, पर आप बेहतर याद रख पाओगे। नागिन डांस अपने यहाँ बहुत फेमस है, इंडिया में खूब देखा होगा आपने, मीम्स में देखा होगा। अगर अपनी पे आ जाए ना तो हम भी इतना डांस करते हैं, फिर इतना डांस करते हैं बारात में कि जब तक नागमणि नहीं मान लेते तब तक नहीं मानते। और नागिन डांस की आदत होती है, अगर अपनी पे आ जाए ना तो फिर वो किसी की नहीं सुनता, उसमें भी तो कम्स टू है। अब ये अपनी पर आते हुए नजर कैसे आता है, वो एब्स्ट्रैक्ट टर्म्स में कम्स टू आता है और इसके साथ हमेशा आईएनजी आती है। When it comes to dancing, when it comes to singing, क्योंकि इनके बदले नाउन आ सकती है। When it comes to English, अगर इंग्लिश की बात आ जाए, अगर मैथ्स की बात आ जाए, अगर खाने की बात आ जाए तो भाई साहब बारह पराठे खाते हैं। Eating, English, maths, reasoning, reasoning खुद नाउन है, ये सारे नाउन नहीं होते। तो कम्स टू एब्स्ट्रैक्ट सेंस वाला, ये दिल्ली मुंबई जाने वाला कम और गो नहीं है। लुकिंग फॉरवर्ड टू दिखाई दिया इस नजरिए से। इसका एक और भाई होता है विद अ व्यू टू, इस नजरिए से। इज नो यूज, इनके साथ भी आईएनजी आती है, मैंने लिख रखा है, आगे Examples मिल जाएंगे। इज वर्थ टू वाले नहीं है ये, माफ कीजिएगा। ऑब्जेक्ट टू, ऑब्जेक्ट यहां वस्तु नहीं है, ऑब्जेक्ट का मतलब यहां पर है ऑब्जेक्शन होने से। आई ऑब्जेक्ट टू यू, हाँ मुझे आपसे दिक्कत है और मुझे जाने में दिक्कत है, आने में कोई दिक्कत नहीं है। I object to going there, I object to coming here, ETC.
की टू समझा दिया आपको, ऑल्टरनेटिव टू, सब्सटीट्यूट टू, ये सब वही काम करते हैं। बी यूज्ड टू मैं पढ़ा चुका हूं, बी के साथ यूज्ड टू दिखाओगे तो काम करता है यही एडिक्टेड टू वाले के सेंस में, आदत दिखाने के सेंस में। मुझे तो, उसको तो भाई आज भी लेट आने की आदत है। जब मैंने यूज टू पढ़ाया था मॉडल्स के वीडियो में भी कहा था, आज भी कहूंगा, अगर यूज टू मॉडल है तो मॉडल्स के साथ हमेशा we one आती है। I repeat, जब यूज्ड टू मॉडल है, जब ये मॉडल का काम करेगा तो हर मॉडल वर्ब के साथ में हमेशा we one आती है। अच्छी बात है, पर हाँ मॉडल नहीं है, एक और ऑक्सिलरी उसके साथ मौजूद है, दो ऑक्सिलरी साथ में नहीं आ सकती ऑक्सिलरी बिहेवियर से। तो be used to, she is used to telling a lie, उसको तो झूठ बोलने की आदत है, तुम्हें तो लेट आने की आदत है, प्रेजेंट टेंस। जबकि यूज्ड टू जो आप दिखाते थे ये पास्ट टेंस को रिफ्लेक्ट करता था, पास्ट में वो काम जो आप किया करते थे पर अपन, परंतु अभी नहीं करते हैं, उसके लिए यूज्ड टू यूज करते थे। ये प्रेजेंट की हैबिट दिखाता है, उसको तो लेट आने की आदत है, he is used to coming late. Devoted to, dedicated to, given to, same sense में। अकिन टू का मैं आपको बहुत प्यारा एग्जाम्पल दूंगा। एक इडियम होती है, सुना होगा शायद, kith and kin. Kith and kin, जिसका मतलब होता है रिश्तेदार। I repeat, kith and kin का मतलब हो जाता है रिश्तेदार, और अकिन मतलब भी रिश्ते जैसा, related to, similar to, close to के सेंस में आता है। जब एग्जाम्पल देखे वहीं देखना, शानदार एग्जाम्पल लिखा हुआ है अकिन टू के लिए। बोल मैं देता हूं, Yuvraj, Yuvraj Singh is akin to winning World Cup once again. उनकी मां के शब्द थे 2012-13 के आसपास, देखते हैं अभी क्यों, सेंटेंस होगा तब बात करेंगे। सिमिलर टू एक ही बात है, अवर्स टू हेट के सेंस में आता है, नफरत के तौर पर। इनडिफरेंट टू, फर्क ही नहीं पड़ता उसको कोई भी। अपोज्ड टू, अवर टू के सेंस में, ये एक ही बात है ऑलमोस्ट। सब्जेक्ट टू जैसे ऑब्जेक्ट टू हो सकता है, एलर्जिक टू, बहुत सारे शब्द हैं। Resemble to, resemblance to, I am sorry, resemble के साथ तो कुछ नहीं आता, और बहुत सारे। आशा करता हूं कि आपको Reason बता दिया है, लॉजिक बता दिया है किस तरह टू के साथ नाउन प्रोनाउन को हटाकर वर्ब की आईएनजी फॉर्म आती है। जहां इन्फिनेटिव है वहां तो रहेगा ही रहेगा। चार और एग्जाम्पल देख लेते हैं इन लिस्ट के सहारे के जो वर्ड्स आपने लिखे हैं। भाई आपसे मिलना चाहूंगा, पढ़ लिया पुराना example, I am looking forward to meeting you, I am looking forward to meeting you, तो आईएनजी आती है। उसको तो सिगरेट पीने की आदत है, he is addicted to smoking. She came here with a view to getting help from me, वो यहां मुझसे मदद मांगने के नजरिए से आई थी। Looking forward to getting help from you, she came here with a view to getting help from me, वो मुझसे यहां पर मदद मांगने के नजरिए से आई थी, विद अ व्यू टू के नजरिए से, आईएनजी फॉलो करता है, लुकिंग फॉरवर्ड टू जैसा ही है।
He is given to working hard, भाई उसको तो मेहनत करने की आदत है, उसने तो अब सौंप दिया इस जीवन का सब भार तुम्हारे हाथों में। सीजीएल का फॉर्म भरा है तो सीजीएल के लायक मेहनत तो करनी पड़ेगी ना। You must be given to working hard to qualify CGL and such examinations. आपको डेडिकेट करना पड़ेगा खुद को, पूरा झोंक देना है तैयारी में, तब जाकर कहीं हम सिलेक्शन पा सकते हैं। तो गिवन टू के साथ हमेशा आईएनजी लिखी जाती है, डेडिकेटेड टू के सेंस में। We are close to winning this fight, we are close to winning this game. Bharat ये मैच जीतने की कगार पर है, जीतने की कगार पर है। Children are prone to making mischief. बच्चे, बच्चे तो गलती करते ही रहते हैं। अब अन्ना हजारे थोड़ी ना गलती करेंगे, वो मैच्योरिटी लेवल पर है। बच्चे तो भाई इनोसेंस होते हैं, गलती करेंगे, मैच्योरिटी होती है बच्चों के अंदर। तो चिल्ड्रन आर प्रोन, बच्चे तो अक्सर गलती करते ही रहते हैं, to making mischief, prone to के साथ आईएनजी फॉर्म लिखी जाती है। 2011 में युवराज सिंह ने वर्ल्ड कप जिताया, हाँ जी मैन ऑफ द मैच थे। कैंसर था उनको, खून की उल्टियां भी न्यूज में पढ़ा था कि भाई हाँ उनको ही थी। उसके जस्ट बाद फिर वो पूरा वर्ल्ड कप खत्म करने के बाद ही अपना इलाज कराने गए, और उसके बाद जब कैंसर से जीत कर आ गए तो उनकी मां के शब्द थे, 2012 या 13 की पोस्ट है शायद, कि Yuvraj is akin to winning World Cup once again. मेरे बेटे ने दोबारा वर्ल्ड कप जीत लिया, ऐसा मान लीजिएगा। तो Yuvraj is similar to cancer से बैटल जीतना वर्ल्ड कप जैसे जीतने के बराबर ही है, वो भी जिंदगी और मौत की बात हो जाती है। तो ये उनके मां के शब्द थे 2012 के एंड में, 13 की शुरुआत में, Yuvraj is akin to winning World Cup once again. चार और शब्द आपको मार्क किए जिनके साथ में आईएनजी लिखी जाती है। कुछ और वर्ड्स देख लेते हैं और फिनिश करते हैं फिर इस बात को। The key to improving your English is practice. तो की टू के साथ हमेशा आईएनजी आती है, पढ़ा दिया था बहुत अच्छे से। Having a job that you enjoy is the key to happiness. एक ऐसी नौकरी लग जाए जो अपन को पसंद है, वो काम करने मिल जाए, मजा ही आ जाए। सोनू निगम गाना गाने के बाद नहीं कहते होंगे कि यार 3 घंटे गाना गा के आया हूं, थक गया, रेस्ट करने दो। भाई उनका प्रोफेशन है, अच्छा है, उनको पसंद है वो चीज। वोकेशन कहा जाता है, वैसे कई लोग जानते होंगे, ऐसे वन वर्ड में आप इसे वोकेशन मार्क कर सकते हैं, V O C A T I O N, vacation नहीं, vocation. Something that you love and do is suppose to be your vocation. वो काम जो आपको पसंद है वही करते हैं तो वोकेशन में आ जाता है। The key to avoiding common cold is washing your hands frequently. Corona के टाइम पर हमने ये लाइन, हाथ धोते रहिए से बचा जा सकता है, ETC. The key to avoiding common cold is washing your hands properly, frequently, समय समय पर अपने हाथ धोते रहें, सैनिटाइज करते रहें, ETC.
When it comes to dancing, ये वही है, अगर नाचने की बात आ जाए तो अपन नागमणि लेकर मानते हैं, उससे पहले मानते थोड़ी है बारात में कीचड़ वीचड़ में, अरे बस बस बस। When it comes to dancing, when it comes to singing, when it comes to, एक और नीचे एग्जांपल लिखा होगा, when it comes to leading the team। देखो अगर टीम की कप्तानी की बात आ जाए, अगर टीम को लीड करने की बात आए, तो कोहली भी उतने अच्छे कप्तान हैं जितने अच्छे धोनी हैं। तो when it comes to dancing, singing, leading, singing, swimming, जो आप कहना चाहेंगे। He will not object to going there. Object यहां पर वर्ब है, ये वो वाला ऑब्जेक्ट नहीं है, वस्तु। मॉडल्स के साथ हमेशा v1 आती है, will model है और मॉडल के साथ हमेशा v1 आती है, तो उसके साथ v1 आ गई तो आपने v1 रख रखी है। ऑब्जेक्ट यहां पर खुद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है और ऑब्जेक्ट टू के साथ हमेशा ing लिखी जाती है। आई ऑब्जेक्ट टू कमिंग, मुझे आने में दिक्कत है, ऑब्जेक्शन है, मुझसे पढ़ते हैं तो ये वेरिएशन पता होगा। एक्ट करने वाला एक्टर इंसान, परंतु आईओएन लगाकर भी नाउन बनती है। एक्शन, क्वेस्ट से question, suggest suggestion, opt option, वैसे ही ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्शन, इसी का वेरिएशन फॉर्म है। तो he will not object to going there, उसको जाने में कोई दिक्कत नहीं है, आने में दिक्कत हो सकती है। He may object to coming here, हो सकता है उसको यहां पर आने में कोई दिक्कत हो। आशा करता हूं स्लाइड्स खत्म है मेरी तरफ से। हाँ जी, कोई शिकायत है आप कमेंट बॉक्स में ड्रॉप कर सकते हैं। मैंने भी फर्स्ट डे ये सब नहीं सीख लिया था कि माँ के पेट से सब सीख कर आते हैं कि जब पहली बार अंग्रेजी पढ़ाई तो उनको रीजन दे पाया। टीचर के लिए एक्सपीरियंस बहुत बड़ी चीज होती है, अलग अलग किताबों को पढ़ना, उनसे सीखना, फिर उनको बहुत प्यारे शब्दों में एक आधा एक घंटे के वीडियो में पोर्ट्रे कर पाना भी अच्छी बात है। तो ये एक्सपीरियंस से सीखा है, कोशिश की कि आपको ये चीज बता पाई। अच्छे लगे ध्यान रखिएगा कि क्यों टू के साथ we one, क्यों टू के साथ आईएनजी आती है। जहां जहां पर टू प्रीपोजिशन है जो अपने साथ कोई ऑब्जेक्ट लेकर आएगा, वहां पर टू के साथ हमेशा आईएनजी फॉर्म ही आएगी, बिकॉज प्रीपोजिशन के साथ ऑब्जेक्ट आते हैं, ऑब्जेक्ट नाउन या प्रोनाउन हो सकते हैं और किसी वर्ब को नाउन बिहेवियर दिया जा सकता है उसमें आईएनजी फॉर्म लगाने के बाद। वर्ब्स के कुछ और वीडियोस के बाद उसका टेस्ट पेपर आपको मिल जाएगा, जैसे बाकी सबका मिला है, noun, pronoun, adjective, ETC. Video finish करने से पहले वापस उन्हीं शब्दों को कहना चाहूंगा कि एक बार चेक कर लीजिएगा Playlist सेक्शन में जाकर, जो मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में भी मार्क किया, एक बार Playlist खोलकर देख लीजिएगा। बहुत सारी Playlist मौजूद है हर चीज के लिए, चाहे वो ग्रामर हो, noun, pronoun, adjective, articles, verbs, ETC. Vocabulary की Playlist मौजूद है जिसमें कि root words, idiom phrases, one word substitutions available है। कुछ वीडियोस आगे जब भी वक्त मिलेगा और डाल दूंगा। और हाँ जी, प्रीवियस ईयर पेपर जो बच्चे मेरे साथ हैं, कनेक्टेड हैं सीजीएल के लिए, सीएचएसएल के, सॉरी, आपके सीपीओ के लिए, आपके स्टेनोग्राफर के तो बहुत सारे पेपर मौजूद हैं और यूपीएससी सीडीएस के भी बहुत सारे सेट मैं करा चुका हूं, एक बार Playlist में जाकर चेक कर सकते हैं। और कुछ videos parajumbles, sentence rearrangements, RC reading comprehension की भी के भी मौजूद हैं, एक बार Playlist सेक्शन खोलकर चेक कर लीजिएगा। अपार्ट फ्रॉम दिस डेली पांच बजे क्लास होती है फ्री ऑफ कॉस्ट, आपसे वहां मिलना चाहूंगा, ये हक से रिक्वेस्ट है। फ्री ऑफ कॉस्ट आपको पढ़ने की बात हो रही है, Unacademy की तरफ से इनिशिएटिव है। तो पांच बजे डेली Unacademy के यूट्यूब चैनल बैंक प्रो पर आपसे मिलते हैं एक फ्री सेशन के लिए। I request daily free of cost, कम से कम आधा पौन घंटे बहुत कुछ पूरे हफ्ते, या तो आरसी पूरे हफ्ते पांच छह दिन, cloze test, parajumbles, vocabulary, grammar, कुछ ना कुछ डिस्कस करते रहते हैं। तो आइए जरा वहां मिलते हैं आपसे। सी यू टुमारो। सात बजे Unacademy प्लस पर क्लास होती है ग्रामर के लिए, जो प्लस पर हो ज्वाइन कर सकते हैं, और जो प्लस पर आना चाहे बैंकिंग के लिए वो मुझे ज्वाइन कर सकता है वहां पर भी। आठ बजे प्रैक्टिस बैच डेली रहता है, मेरी ऐप पर आप मेरे साथ पढ़ सकते हैं एसएससी ऐसे किसी भी एग्जामिनेशन के लिए। एंड Telegram Channel मस्ट है, ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक भी होगी और खुद से भी आप डायरेक्टली सर्च कर सकते हैं english by kapil dev sharma। मेरी ऐप अवेलेबल है गूगल प्ले स्टोर पर with the same name english by kapil dev sharma, जिसे डाउनलोड करके आप एसएससी का कोई भी एग्जामिनेशन, चाहे वो सीजीएल हो, सीएचएसएल हो, स्टेनोग्राफर हो, सीपीओ हो, यूपीएससी, सीडीएस या डिफेंस जैसे एग्जाम्स के लिए मेरी ऐप पर आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं with the same name english by kapil dev sharma। एक बार प्ले स्टोर से चेक कर लीजिएगा। Apart from this, Instagram Kapil music boy music channel है, कुछ वीडियोस पड़े हैं, देख लीजिएगा, सॉन्ग्स हैं कपिल म्यूजिक बॉय के नाम से ही। ट्विटर जो लोग चाहें फॉलो कर सकते हैं, कपिल म्यूजिक बॉय। स्टूडेंट्स के लिए मस्ट है english by kapil dev sharma आपका Telegram Channel, जहां पर क्लासेस के नोटिफिकेशंस, वो पांच बजे वाली, ये सारे पीडीएफ आपको सब वहां से मिल जाएंगे। Do join the channel. Facebook page आप चाहें तो देख लीजिएगा। Unacademy पर प्लस एजुकेटर हूं बैंकिंग स्ट्रीम में with the same name Kapil Dev Sharma। तो आप बैंकिंग में हैं तो मुझसे डेली पढ़ सकते हैं, शाम को दो बैचेस, प्रैक्टिस, ग्रामर। और अगर आप किसी भी चीज का सब्सक्रिप्शन लें तो उससे पहले मेरा कोड यूज करके that is Kapil sir flat ten percent discount पा सकते हैं, चाहे वो बैंक, एसएससी, यूपीएससी, एनडीए, नाइन टेंथ, यूपीएससी या किसी भी स्ट्रीम का सब्सक्रिप्शन क्यों ना हो। Unacademy India's largest and cheapest online learning platform. आज के वीडियो में इतना ही। अबव ऑल, जब से कोविड आया है ये स्लाइड मुझे ऐड करना पसंद है। बी सेफ, सेफ्टी का ध्यान रखेगा जरूर, अबव ऑल अपनी सेफ्टी का ध्यान रखेगा। अगले वीडियो में आपसे मिलते हैं इससे आगे बढ़ाकर और वेरिएशंस के साथ में। Stay connected, God bless you, safety का ध्यान रखेगा। बहुत जल्द आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। शुक्रिया, thank you so much. This is Kapil Dev Sharma, always welcome to my YouTube channel english by kapil dev sharma। Thank you.